आप हमारे चैनल पर नहीं देखिए, सब्सक्राइब का लाल बटन, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नई वीडियो की सूचना प्राप्त होती रहे। White Organic agro limited एक ऐसे स्टॉक जो भयानक टूटा है और कई बार मुझसे कई लोगों ने बोला कि इस पर वीडियो बनाइए। हालांकि मैंने पहले बनाया था जब इसकी स्थिति अच्छी थी और अभी क्यू फोर के रिजल्ट्स भी आ चुके हैं तो एक वीडियो बनाना तो बनता है। तो अभी क्या कंडीशन है, किस समय वर्तमान स्थिति में है, आइए देख लेते हैं। इस पर हम डिटेल्स में ज़रा बात करेंगे क्योंकि बहुत टूट चुका है। White Organic agro limited बारह रुपये चौहत्तर पैसे के भाव पे ट्रेड कर रहा है। जून चौदह दो हज़ार उन्नीस एक एक बज के पंद्रह मिनट है और जो साल का लो था ग्यारह रुपये के आसपास और हाई बनाया था फोर्टी सेवन, यानी हाई से काफ़ी नीचे अभी है। और देखिए इसने बोनस दिया था छः फरवरी 2019 को इसी साल, यानी कि आपके पास जितने भी शेयर्स थे वो डबल हो गए और उसी हिसाब से जो इसकी स्टॉक प्राइस से इस स्टॉक प्राइस थी इस दिन वो आधा करेक्ट हो गया था। मतलब या कोई जब कोई स्टॉक स्प्लिट होता है या बोनस देता है तो प्राइस भी उसी हिसाब से जितने टुकड़े होते हैं उस हिसाब से प्राइस के भी टुकड़े हो जाते हैं, उतने ही हिसाब से देखा जाता है। ये जानने वाली बात है। आइए आगे देखते हैं। मार्केट कैपिटल इसकी है चवालीस करोड़ अस्सी लाख की, ईपीएस है, earning per share one point three eight, P ratio है nine point two eight, price to book है ज़ीरो पॉइंट एट थ्री और बुक वैल्यू है फिफ्टीन पॉइंट फोर ज़ीरो, यानी बुक वैल्यू से नीचे ट्रेड कर रहा है। और फेस वैल्यू अभी भी दस की है, इंडस्ट्री पी वन सिक्सटी फोर और डिलीवरेबल है सिक्सटी फाइव परसेंट के आसपास। तो बुक वैल्यू के हिसाब से, प्राइस टू बुक के हिसाब से, पी रेशियो के हिसाब से अभी जो स्थिति है वो तो सस्ता लग रहा है स्टॉक, लेकिन पहले देखना पड़ेगा कि ये बिज़नेस क्या करती है। ऐसे ही नहीं कोई स्टॉक हम खरीद लेते। हालांकि इस पर मैंने वीडियो बनाया था और उस समय कोई दूसरी सिचुएशन थी, लेकिन आज की कोई दूसरी सिचुएशन है और कुछ पता नहीं चलता कंपनियों में अंदर क्या चल रहा होता, मैनेजमेंट में क्या चल रहा होता, या क्या कंपनी विस्तार करना चाहती है, किस, किस प्रकार के प्रोडक्ट वो बना रही या बेच रही या मुनाफा कमा रही या नहीं कमा रही, वो सब ध्यान देना पड़ता है। अब कर्जे की जहाँ बात करें बैलेंस शीट पे, तो यहाँ पे ज़ीरो कर्जा दिखा रहा है, ये एक अच्छी बात लग रही है नज़र। और यहाँ पे देखिए इनका रजिस्टर्ड ऑफिस है घाटकोपर ईस्ट में मुंबई, और इनकी वेबसाइट तो पहले हम देख लेते हैं वेबसाइट पे क्या प्रोडक्ट्स बनाते हैं। वेबसाइट पे अगर हम विजिट करते हैं तो अवर स्टोरी में तो खैर नहीं जाएंगे, हम इनके प्रोडक्ट्स पे आते हैं सीधे, पहले बिजनेस देखते हैं। डिस्ट्रीब्यूशन में presence of White Organic products in several stores in Mumbai via appointment of authorised. अच्छा, इनके प्रोडक्ट्स जो है काफ़ी, कई प्रोडक्ट्स इनको इनके स्टोर्स जितने मुंबई में हैं ऑर्गेनिक स्टोर्स, तो वहाँ पे उपलब्ध हैं, ऐसा इन्होंने यहाँ पे लिखा हुआ है। Ensuring maximising maximise margin and competitive, खैर ये तो अच्छी बात है। Plans for opening more than forty franchisee outlets in western region, franchise outlets will also work at pickup points. खैर ये इनका प्लान है डिस्ट्रीब्यूशन से related. Maximising the quality of the products, okay. और फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स में ये लोग एक्सपेंड करना चाह रहे हैं, चलिए अच्छी चीज़ है। और ई कॉमर्स में भी मतलब ऑनलाइन भी ये मार्केट अपनी प्रोडक्ट्स उपलब्ध कराना चाह रहे हैं। एक्सपोर्ट मार्केट जो एक्सपोर्ट होना है और brand products to be to be exported in European, USA and other major markets. तो अभी टू बी यानी अभी होने हैं, <clears throat> तो अभी एक्सपोर्ट में इस हिसाब से इनका अभी कारोबार उस चल नहीं रहा, लेकिन अभी करना है इनको जो इनके आ, आ, जिस पे लगे हुए हैं। अब यहाँ पे ये प्रोडक्ट्स हैं जो इनके कई स्टोर्स में उपलब्ध हैं या, या एक्सपोर्ट करेंगे भविष्य में। अरहर दाल, चना दाल, और मैं फटाफट दिखा दूँ तो ये सारे वही काम जो करते हैं, ड्राई फ्रूट्स और दालों के कई प्रकार, ग्रेन्स, अनाज, स्पाइसेस जो sakuma एक्सपोर्ट। तो अभी देखा जाए तो आ, कितनी कंपनियां हैं जो चमन लाल सेतिया हो गई या sakuma एक्सपोर्ट हो गई, तो इन कंपनियों में ज़बरदस्त इन दिनों गिरावट है बहुत, क्योंकि माइक्रो कैप कंपनीज़ भी हैं, तो इस वजह से एक रीज़न वो भी है, लेकिन उनके रिजल्ट्स भी अच्छे नहीं हैं। अब चाहे एक्सपोर्ट में इन लोगों को कोई दिक्कत आ रही हो या ट्रेड व्यापार में जिस हिसाब से कंट्रियां आपस में भिड़ रही हैं, एक दूसरे पे बैन लगा रही हैं। जैगरी आप समझ गए होंगे किस चीज़ के प्रोडक्ट से एक्सपोर्ट करना चाहती हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल इनके कुछ स्टोर्स में मुंबई में उपलब्ध है प्रोडक्ट्स। तो ये व्यापार पहले डायमंड का कारोबार करते, डायमंड पॉलिशिंग का, लेकिन अब इन्होंने एग्रीकल्चर के जो एग्रो ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स हैं उसमें ये foray into the this kind of products. Anyways आगे बढ़ते हैं, फाइनेंशियल हम देखना चाहेंगे ज़रूर, और पी वगैरह हम देख चुके हैं। Return on return on equity अभी भी 25.36% की, जो कि आकर्षक है। आर ओ सी है 33.7% की, कैपिटल एम्प्लॉय और सेल्स ग्रोथ भी यहाँ पे ठीक ही दिख रही है, अच्छी दिख रही है, 261% के आसपास है। और डिविडेंड नहीं पे करती है, बोनस दिया था ज़रूर। और अगर हम क्वार्टर के रिजल्ट्स देख लेते हैं, हाँ यहाँ पे दिसंबर 18 और मार्च 19 की जो क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स आए हैं तो उसमें नेट सेल्स में देखिए जहाँ दिसंबर 18 में थी 91 के आसपास, वहीं 90 के रह गई। तो इस हिसाब से यहाँ भी थोड़ी सी डाउन साइड है। और सीधे अगर हम नेट प्रॉफिट में आते हैं तो दिसंबर 18 में जहाँ पे पाँच करोड़ तिरसठ लाख की जो नेट प्रॉफिट थी, वहीं मार्च 19 में क्वार्टर फोर में लॉस दिखाया है दस करोड़ सैंतालीस लाख का। तो सीधे जब लॉस दिखाएगी कोई कंपनी, जब कोई कंपनी कमा ही नहीं पा रही है तो वो अपने इन्वेस्टर्स को क्या कमा के देगी इस समय जो स्थिति है। तो इस वजह से मार्केट में एक समाचार जाता है और उस हिसाब से बिकवाली भी होती है, लोग बेचना शुरू कर देते हैं, लोगों का भरोसा टूट जाता है, इस वजह से स्टॉक प्राइस गिरता है। वहीं पे अगर हम मार्च 18 से मार्च 19 में कंपेयर करते हैं तो अड़तालीस, ये सॉरी, मार्च 18 में जहाँ 87 करोड़ की नेट सेल्स थी वहीं 90 की हो गई। तो यहाँ पे थोड़ा ईयर ऑन ईयर के मुकाबले नेट सेल्स में चलिए अपसाइड है, लेकिन नेट प्रॉफिट में ही अगर हम आते हैं तो जहाँ मार्च 18 में तीन करोड़ बयालीस लाख की थी, वहीं सीधे यहाँ पे भी लॉस ही है मार्च 19 में। तो ईयर ऑन ईयर रिजल्ट्स भी इनके अच्छे नहीं आए, ना ही क्वार्टर के ना ही ईयर ऑन ईयर। अगर हम डिटेल्स में देखते हैं परसेंटेज के हिसाब से तो हाँ, नेट सेल्स में भी वन पॉइंट की डाउन साइड है और नेट प्रॉफिट में, लेकिन मार्जिन में भी देखिए यहाँ सब नेगेटिव में है मार्जिन इनकी 17.27% के नेगेटिव में। और अगर हम शेयर होल्डिंग देख लेते हैं तो शेयर होल्डिंग में एक खुश करने वाली बात ज़रूर है कि इन्होंने जो है दिसंबर 18 के मुकाबले मार्च 19 में थोड़ी सी शेयर होल्डिंग अपनी बढ़ाई है 0.03% के आसपास। और एक बहुत छोटा स्टॉक रह गया है। इंडिविजुअल्स देखिए ज़बरदस्त भर के रखे हैं यहाँ पे 63.73% की। कोई भी एफ I S या कोई भी म्यूचुअल फंड्स की स्कीम यहाँ पे नहीं है। और नो डिविडेंड पेइंग स्टॉक। तो इस प्रकार से ये कंपनी अभी काम कर रही है। तो फ़िलहाल जो कंपनी अभी वर्तमान समय में इतना टूटने के बाद और मुझे लगता है फ्रेश बाइंग के लिए तो मैं अभी रिकमेंड नहीं कर सकता। और अगर हम रिटर्न देख लें, वर्तमान स्थिति क्या है, रिटर्न में कितना बचा हुआ है, 10 सालों में 707% के अभी भी रिटर्न दिखा रहे हैं जो कि अच्छा है। 5 सालों में भी 303% के अभी रिटर्न मिल रहे हैं पॉजिटिव के, ये भी अच्छा है। 4 सालों में 15% के नेगेटिव, 3 सालों में 105% के अगेन पॉजिटिव रिटर्न दिख रहे हैं यहाँ पे, अच्छा। लेकिन 2 साल से, 1 साल से, ईयर टिल डेट यानी जनवरी से 6 मंथ्स में, 3 मंथ्स में, 1 मंथ में, 1 वीक में भयानक गिरावट है। तो 2 साल से लगातार 6 महीने तक तो 60% के आसपास का लॉस है एवरी ईयर, और 3 मंथ्स में भी। तो वन डे आज थोड़ा सा हल्का सा पॉजिटिव, लेकिन अभी फ़िलहाल क्लियर नहीं है। तो फ्रेंड्स मैं यही बस कहना चाहूँगा, जिस हिसाब से मैंने इनके प्रोडक्ट्स देखे, इनकी वेबसाइट में पढ़े, अब होता क्या, अंदर क्या चल रहा है वो हमें बिल्कुल भी नहीं पता। तो अब इससे ज़्यादा क्या बताएँ इस कंपनी के बारे में, लेकिन मेरी यही एक सलाह है कि अगर आपने इसमें बाइंग की रही होगी पहले, आपने ये सोच के पैसा डाला रहा होगा कि सेल्स ग्रोथ अच्छी है और ईपीएस भी अच्छा था, बोनस भी दिया था, तो क्या होता है कि लोगों का भरोसा जगता है और लोग बाइंग करते हैं एक अच्छे स्टॉक में। तो इसमें थोड़ी धर्म संकट वाली स्थिति ऐसी बनी हुई कि जो लोग ने ले रखे थे तो वो अभी जल्दबाजी में बेचे नहीं, क्योंकि क्या होता है लॉस में आपको बेचना ठीक नहीं है, आपकी क्वांटिटी खड़ी है, हो सकता है कि कंपनी अपना व्यापार एक्सपेंशन करना चाह रही तो आने वाले दिनों में प्रॉफिट में आ जाए तो ज़रूर ऑब्वियसली, या बाउंस बैक भी कर सकता है। अभी बहुत दबाव है एक्सपोर्ट की कंपनियों पे। और या फिर जो नए नए बाइंग के अभी बिल्कुल भी सलाह मैं नहीं दे रहा इस पर। और फिर भी अगर आप कोई भी स्टॉक या ख़रीदना या बेचना चाहते हैं तो ज़रूर अपनी रिसर्च कीजिए, अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से मशवरा कीजिए दोस्तों। और चलिए मैं यहीं पे अपना वीडियो वाइंड अप करता हूँ। अगर कुछ मिस कर गया हूँ बताने में तो ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कीजिएगा। Thank you for watching this video.